हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि हम लोग देख रहे थे mcs 011 का December 2023 का solution, ठीक है। आज हम लोग देखने वाले हैं इसका क्वेश्चन नंबर 5 और ये इस Playlist का आखिरी वीडियो है। इससे पहले मैंने December 23 का सभी वीडियो करवा के दे दिया है और ये पूरा Playlist है, तो आप लोग ज़रूर Playlist को देख लीजिएगा अगर आपको पढ़ना है तो। और मैंने इसका बाकी Playlist भी सॉल्व करवा दिया है, जैसे कि June 23 का solution है, December 22 का, June 22 का, सभी का मैं करवा के एक पूरा Playlist बना दिया हूँ, तो आप उस सबको भी ज़रूर एक्सेस कीजिएगा। आप एग्जाम से पहले भी देख रहे हैं तो रुकिएगा मत इस वीडियो के बाद। ये आपका सिर्फ एक पेपर कंप्लीट हुआ है, ऐसा आपको 3 साल का करना है, यानी 6 पेपर का करके जाना है। अगर वक्त है तो 6 पेपर को करके जाइए, और नहीं है तो कम से कम 4 पेपर, यानी 2 साल का तो करके जाना ही है जाना, इससे कम तो चलेगा नहीं, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, differentiate the following function and macro, structure और union, call by value, call by reference, break, break statement, continuous statement. तो ये जो सब क्वेश्चन है ना, ये प्रीवियस में आ चुका है। फंक्शन और मैक्रो के बारे में बत-, आ चुका है, स्ट्रक्चर और यूनियन के बारे में आ चुका है, call by value, call by reference कई बार आ चुका है, ब्रेक स्टेटमेंट, कंटिन्यूस स्टेटमेंट कई बार आ चुका है, ठीक है। तो वो सबको मैंने पूरा कोड के साथ भी आपको बताया। प्रीवियस जब आप देखने जाओगे ना तो आपको दिखेगा ये break statement, continuous statement, call by value, call by reference, structure, union, इन सब का मैं कोड के साथ एग्जाम्पल दे चुका हूँ। और यहाँ पे मैं सिंपल यहाँ पे देखिए 20 मार्क्स का क्वेश्चन है, यानी कि, अ, सब 5-5 मार्क्स का क्वेश्चन है, तो उसमें भी ऐसे देखा जाए तो ये 2.5 मार्क्स का, ये 2.5 मार्क्स का, तो मैं उसी तरह से यहाँ पे सिर्फ आपको डेफिनेशन दे दूंगा, ठीक है। और आप जैसे जैसे ये पूरा प्रीवियस करते जाओगे ना, आपको सब कुछ पता चल जाएगा, आप कोड के साथ भी जान जाओगे, call by value, call by reference, break क्या होता है, सब कुछ, ठीक है। यहाँ पे मैं फिर भी बता दूंगा आपको जितना बता सकता हूँ। तो चलिए देख लेते हैं ये क्वेश्चन को। तो पहला देखिए क्या है, फंक्शन एंड मैक्रो, है ना। तो फंक्शन, फंक्शन क्या होता है? A function is a named block of code that perform a specific task. It can be accept parameter, execute, execute its code block and optionally return a value. ठीक है, तो फंक्शन क्या होता है ना, आ, एक नेम ब्लॉक होता है, ब्लॉक ऑफ कोड होता है, जो कि एक सिमिलर मतलब एक ही काम को करता है, उसका काम ही वही होता है, ठीक है। और फंक्शन आप लोग कई बार यूज़ भी किए हैं प्रीवियस कोड में भी। आ, इसका मतलब आप मान लीजिए कि, आ, एक आपको ना बहुत एक पर्टिकुलर कोड है, जैसे कि आपको ना 3 वैल्यू का ना सम करना होगा, ठीक है, ए बी सी दिया रहेगा वैल्यू, उसको बार बार आपको सम करके रिटर्न करना है। तब आप बार बार आप उसको सम करोगे, मान लीजिए आपके पास ऐसे 10-50 वैल्यू है और उसको बोल रहे करने के लिए, तो बार बार सबको सम करने से अच्छा आप एक फंक्शन बना लोगे जिसमें आप क्या करोगे ना, अ, वो फंक्शन क्या करेगा, 3 वैल्यू को लेगा और वो रिटर्न कर देगा तीनों वैल्यू का एडिशन, ठीक है। तो वही होता है कि function is a block of code that performs a specific task, ठीक है, यानी कि वो किसी एक तरह का टास्क को कंप्लीट करता है और फिर वो क्या बोलता है, इट कैन एक्सेप्ट पैरामीटर, यानी कि पैरामीटर मतलब कोई भी वैल्यू उसमें देंगे और फिर वो उसका, उसको जो भी आप काम दियो परफॉर्मेंस करने के लिए, यानी कि एडिशन है तो एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन जो भी करना है वो करके वो रिटर्न कर देगा, ठीक है। तो फंक्शन वही हुआ है, ये इसका छोटा सा डेफिनेशन है। आपने फंक्शन कई बार, ये प्रीवियस में भी आप बहुत बार फंक्शन बना चुके हो।
तो ये सब हो गया फंक्शन का। उसके बाद देखिए मैक्रो क्या होता है। तो macro is a pre processor directive that defined a shorthand notation for a block of code, ठीक है। तो ये क्या होता है ना मैक्रो, आप अगर प्रीवियस जब देखने जाओगे ना तो मैक्रो का भी यूज़ करके क्वेश्चन आया हुआ है जिसमें प्रोग्राम था। तो मैक्रो का ऐसा समझिए ना कि आपका एक ये दिया हुआ है, अ, मतलब पर्टिकुलर, जैसे कि बार बार आपको यूज़ ना करना पड़े, इसलिए आप ना डिफाइन मैक्रो करके स्टार्टिंग में ही किसी एक वैल्यू को, जैसे कि आप एक डिफाइन पाई कर सकते हो, ऐसे करके डिफाइन मैक्रो ऐसे करके, और आप पाई का वैल्यू को ना, पाई का वैल्यू 3.14 है तो आपको ना बार बार यहाँ पे 3.14 लिखने का नहीं पड़ेगा, आप पाई का ये कर सकते हो, ठीक है। यानी कि मैक्रो बनाने से क्या होगा ना, ये पाई आप जहाँ जहाँ पाई लिखोगे ना तो कोड के एग्जीक्यूशन बाद इस पाई की जगह पे ये 3.14 आ जाएगा, ठीक है। तो ये स्टार्टिंग में ही होता है। तो देखिए वही लिखा है, macro is a pre processor directive that defines a shorthand notation for block of code, ठीक है। यानी कि कुछ ब्लॉक ऑफ कोड, यानी कि 3-4 लाइन का अगर कोड है तो आप उसको एक मैक्रो में डाल सकते हो, और उसके बाद आप जब भी, अ, और बाकी जगह पे, अब बाकी कोड में आपको बार बार वो 4-5 लाइन का कोड लिखने का ज़रूरत नहीं है, बस वो जो आपने, अ, मैक्रो बनाया था ना बस उसको लिख दिया कीजिएगा। तो क्या होगा ना, आप जब कोड रन करोगे तो जहाँ जहाँ वो मैक्रो रहेगा वहाँ पे वो, अ, कोड खुद ही, वो जो मैक्रो में आप 3-4 लाइन का कोड लिखो उस मैक्रो की जगह पे वो 3-4 लाइन का कोड को ले आएगा। तो बस वही काम है मैक्रो का। तो notation for block of code, it does not have arguments और रिटर्न वैल्यू, ठीक है। इसका कोई भी आर्ग्यूमेंट्स नहीं होता है कि इसके अंदर कोई वैल्यू डालो ये डालो, वो नहीं। इसका काम है आप मैक्रो में कुछ स्टोर किए हो और आप जब कोड को रन करोगे तो आपने जहाँ जहाँ मैक्रो यूज़ किया बस वो कोड को वहाँ पे ला देगा, बस इतना काम है। तो वही है, it does not have arguments और रिटर्न वैल्यू, ये कुछ रिटर्न भी नहीं करता है value, and is replace by its definition at compile time. ये इसका सिंपल काम है कि आपने मैक्रो में जो वैल्यू दिया है वो बस रिप्लेस हो जाएगा जब आप कंपाइल करोगे, तो जहाँ जहाँ आपने मैक्रो यूज़ किया है वहाँ वहाँ वो जो आपने कोड ऑफ ब्लॉक है वो वहाँ पे बस रिप्लेस हो जाएगा। तो इतना काम होता है मैक्रो का। तो ये हो गया फंक्शन, ये हो गया मैक्रो। अब देखिए दूसरा है स्ट्रक्चर एंड यूनियन। तो चलिए स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो a structure is a composite data types in C that allow you to group together variables of different data types under a single name, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या होता है ना, जैसे अभी हम लोग इससे पहले देखे थे कि एरे, तो एरे में क्या होता था, सेम डेटा टाइप का वैल्यू को हम लोग एक जगह स्टोर कर सकते हैं। स्ट्रक्चर में, स्ट्रक्चर में ना ये होता है कि आप इसमें अलग-अलग डेटा टाइप को भी आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो वही लिखा है a composite data types that allow to group together variables, ठीक है, ऑफ डिफरेंट डेटा टाइप्स, ठीक है। यानी कि डिफरेंट डेटा टाइप को आप एक ही सिंगल नेम में ही उसको डाल सकते हो। जैसे कि हम लोग एक क्वेश्चन बनाए थे जिसमें एम्प्लॉय का था ना, तो एम्प्लॉय का डेटा वगैरह था, नाम था उसका, उसका सैलरी था, तो वो सब अलग-अलग था। अगर डेटा टाइप अलग भी होता, कैरेक्टर होता मान लीजिए कुछ, कोई इंट होता, तो उन सभी को हम लोग एक वैल्यू में डाल सकते हैं स्ट्रक्चर में। तो वो हो गया हम लोग का स्ट्रक्चर, ठीक है।
Each variables within a structure is referred to as a member, ठीक है, यानी कि स्ट्रक्चर के अंदर जितना भी, जो भी मान लीजिए तीन चार वैल्यू डाले हुए हैं आप, एक नेम हो गया उसका, एक उसका रोल नंबर है, ठीक है, एक फ्लोट उसका सैलरी है, तो ये सब अलग अलग डेटा टाइप है, तो उन सब वो क्या कहलाएगा, मेंबर कहलाएगा उस स्ट्रक्चर का, ठीक है। तो ये होता है हम लोग का स्ट्रक्चर। उसके बाद देखिए पूछा यूनियन, तो union, a union is a similar to a structure but all members share the same memory location, ठीक है। यूनियन और स्ट्रक्चर में क्या होता है ना, स्ट्रक्चर में जितना भी आप वैल्यू डालेंगे उसके अंदर, जैसे कि नेम हो गया, सैलरी हो गया, रोल नंबर हो गया, तो उनका अलग अलग मेमोरी रहता है। और यूनियन में क्या होता है ना, वही चीज़, ये यूनियन भी सेम ही चीज़ रहता है कि वो अलग अलग वैल्यू को स्टोर कर लेता है, लेकिन उसके अंदर जितना भी मेंबर मेंबर रहता है ना, उन सभी का एक ही लोकेशन होता है, मेमोरी लोकेशन, यानी कि आप जो भी डाले हैं सबका मेमोरी लोकेशन एक ही रहेगा, बस वही है। This means that a union can only hold one value at a time, where, whereas structure can hold multiple value simultaneously, ठीक है। यानी कि यूनियन में क्या होता है ना, अगर आप आ, इसके अंदर आप देखिए एक ही मेमोरी लोकेशन है, तो मान लीजिए आप इसके अंदर चार वैल्यू डाले हो, एक नाम है उसका, एक नेम, रोल नंबर है और एक उसका सैलरी है, तो यूनियन एक बार में एक ही वैल्यू को आपको दे सकता है। अगर आप उसका नेम लोगे तो नेम ही देगा, आप बोलोगे उसके साथ सैलरी भी देने तो सैलरी नहीं दे पाएगा यूनियन, क्योंकि वो एक बार में एक ही मेमोरी लोकेशन लिया है जब सबके लिए, तो वो एक बार में तो एक ही वैल्यू दे सकता है। हाँ, आप नेक्स्ट बार करोगे तो आपको सैलरी दे देगा। तो यही होता है यूनियन में डिफरेंस। और स्ट्रक्चर में क्या होता है, आप स्ट्रक्चर में सबको यूज़ कर सकते हैं। अगर आप उसके अंदर नेम दिए हैं, सैलरी दिए हैं, रोल नंबर दिए, तो आप सबको एक साथ एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो यही डिफरेंस है। वही देखें, whereas structure can hold multiple values simultaneously, यानी कि स्ट्रक्चर के अंदर आप सभी वैल्यू को डाल सकते हैं साइमल्टेनियसली, वो सबको यूज़ करेगा एक साथ। नेम को भी लिया है, रोल नंबर को भी लिया है, इसको भी लिया है, सैलरी को भी। यूनियन में ऐसा नहीं होता है। तो ये हो गया हम लोगों का स्ट्रक्चर और यूनियन का। अब देखिए है call by value, call by reference. तो call by value, call by reference ये कई बार बता चुका हूँ मैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं सिर्फ डेफिनेशन लिख दिया हूँ। तो देखिए call by value, in call by value a copy of a actual argument is passed to the function. Any changes made to the parameter inside the function do not affect the original arguments. तो देखिए कॉल बाय वैल्यू क्या होता है ना, a copy of the actual argument is pass to the function, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, कॉल बाय वैल्यू, मान लीजिए आपने कोई आपका फंक्शन है, कोई वैल्यू वेरिएबल है, ठीक है। तो अगर आप उसको कॉल बाय वैल्यू करके कॉल करते हो ना, तो उससे क्या होगा ना, मान लीजिए एक इंट ए है आपका, ठीक है, एक ए है फाइव, फाइव का इंट एक A is equal to five है आपका। तो आप जब कॉल बाय वैल्यू से इसको कॉल करोगे ना, तो इससे क्या होगा ना, आ, इस ए का जो मेमोरी लोकेशन है, यानी कि ये जो मेमोरी है ना, इसका एक कॉपी बन के आ जाएगा यहाँ पे। यानी कि ये जो ए है और यहाँ जो आप कॉल बाय वैल्यू करके ए यूज़ कर रहे हो, ये दोनों का अलग अलग मेमोरी है, ठीक है। तो ये अलग मेमोरी पे है, ये अलग मेमोरी पे है। तो आप इसमें जो भी चेंजेस करोगे, मान लीजिए यहाँ पे ए को आपने ए प्लस वन कर दिया है, ठीक है, कॉल बाय वैल्यू में, तो अगर आप इसमें कर दियो तो यहाँ पे ए का वैल्यू फाइव प्लस वन सिक्स हो जाएगा, लेकिन इसमें ये वाला फाइव फाइव ही रहेगा क्योंकि ये कॉल बाय वैल्यू था, तो यहाँ पे ए का वैल्यू सिक्स हो गया है, लेकिन यहाँ पे फाइव ही रहेगा क्योंकि ये तो भाई अलग मेमोरी पे है, ये अलग मेमोरी पे है। तो ये होता है कॉल बाय वैल्यू में। वही लिखे हैं, देखिए In call by value copy of actual argument is pass to the function. Copy of actual argument यानी कि एक्चुअल आर्गूमेंट ये था, उसका कॉपी पास हो जाता है फंक्शन में। और उसके बाद आता है any changes made to the parameter inside a function do not offend the original argument, ठीक है। तो यानी कि इसके अंदर आप कोई भी फंक्शन के अंदर मान लीजिए ए को कर रहे थे, तो इसके अंदर आप कुछ भी चेंजेस करोगे ए के साथ, वो आपको ये बाहर वाले ए पे कोई फ़र्क नहीं देगा, ठीक है, वो इसी फंक्शन के लिए होगा। अब मान के चलिए ये कोई फंक्शन है, मैं एग्जांपल के लिए आपको बताया हूँ। ये हो गया कॉल बाय वैल्यू। और कॉल बाय रेफरेंस भी देखिए, कॉल बाय वैल्यू में ये होता है, तो कॉल बाय रेफरेंस में क्या होगा, in call by reference the address of the actual argument is passed to the function, this allow the function to directly modify the original arguments, ठीक है। तो कॉल बाय वैल्यू में क्या होता है ना, कॉल बाय वैल्यू में क्या होगा, यही जो ए का है, मान लीजिए यहाँ पे ए फाइव है, तो ये हो गया हम लोग का जो ओरिजिनल वैल्यू है। तो अगर आप इसको कॉल बाय रेफरेंस करोगे ना, तो इंट ये जो ए हो जाएगा। अब इस ए में अगर हम आप प्लस वन करोगे ना, ए प्लस वन, तो यहाँ पे ए का वैल्यू जो सिक्स होगा ना, वो यहाँ पे भी आके फंक्शन में हो जाएगा, ठीक है। तो यही है कि आपने यहाँ पे चेंज किया, लेकिन वो एक्चुअल आर्गूमेंट में भी जाके चेंज हो गया, क्योंकि ये कैसे पास हुआ था, एज रेफरेंस पास हुआ था, है ना। रेफरेंस पास हुआ था तो मतलब एग्जैक्ट एड्रेस, यानी कि ये जो ए है ना, वो इसी ए को दर्शा रहा है, ये कोई दूसरा ए नहीं है, ये डमी ए नहीं है, ये कॉपी वाला ए नहीं है, ये वही एग्जैक्ट ए है, समझे। तो बस यही था कि आप एग्जैक्ट एड्रेस कर रहे हो, इनको the address of the actual argument is pass to the address, समझे, यानी कि एग्जैक्टली वही वैल्यू यहाँ पे भी पास हुआ है, इसलिए आप ए में यहाँ पे जो चेंज करोगे वो यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। और इसका, और इसमें क्या होता है ना, ये इसका जो मेमोरी है ना, ये भी कोई अलग जगह पे मेमोरी नहीं रहता है, ये सेम ही मेमोरी रहता है। ये जो ए का वैल्यू है, ये ए का वैल्यू सेम ही मेमोरी रहता है। जैसे कॉल बाय वैल्यू में अलग मेमोरी बन गया था ना, कॉल बाय रेफरेंस में सेम ही मेमोरी रहता है, ठीक है। देखिए वही लिखे हैं बस। तो यही था call by value, call by reference. इसका मैंने कोड प्रीवियस में कई बार करवा दिया है, तो आप ज़रूर देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। खैर आप इससे भी समझ ही चुके हो। अब चलिए देखिए लास्ट क्या है, ब्रेक स्टेटमेंट और कंटिन्यू स्टेटमेंट, इसको भी देख लेते हैं, ये तो काफ़ी ईजी है। Break statement, the break statement is use to terminate the execution of a loop और अ स्विच स्टेटमेंट। यहाँ पे सिंपल आप समझिए, ब्रेक स्टेटमेंट, आप वो जो इफ एल्स चलाते रहते हो ना, तो उसके अंदर मान लीजिए फॉर एक एग्जांपल देता हूँ मैं, एक इंट है, आई जीरो से शुरू हो रहा है, ठीक है, आई को लेस देन फाइव तक जाना है, आई प्लस प्लस हो रहा है, ठीक है। तो आपने ब्रेक में क्या लगा दिया ना, इसके अंदर आप ये फॉर लूप चल रहा है, इसके अंदर आपने एक इफ कंडीशन लगाया है, if I is equal to is equal to two है तो आप क्या करो ना, ब्रेक कर जाओ बस। अगर आई टू हो गया है तो ब्रेक कर जाओ। तो अब इससे इस कोड से क्या होगा ना, यहाँ पे ब्रेक है ना, तो ये आई शुरू जीरो से शुरू होगा, फाइव तक जाएगा, आई प्लस प्लस होगा, तो फिर जीरो हुआ, फिर वन हुआ, फिर टू हुआ। जैसे आई टू होगा ना, तो फिर ये if I is equal to is equal to two, ये वाला कंडीशन ट्रू हो जाएगा, तो यहाँ पे ब्रेक हो जाएंगे, समझा। तो ब्रेक हो जाएंगे ना, तो ये पूरे फॉर लूप से हम बाहर आ जाएंगे, यानी कि आई टू ही पे रुक गया। यानी कि मान लीजिए प्रिंट कर रहे हैं तो पहले वन प्रिंट, जीरो प्रिंट हो गया, फिर वन प्रिंट हो गया, फिर जैसे टू पे गया ना, टू प्रिंट नहीं हो पाएगा क्योंकि टू पे हम ब्रेक कर दिए हैं, तो टू प्रिंट नहीं हो पाएगा। मान लीजिए प्रिंट हम यहाँ कर रहे हैं नीचे, तो ये प्रिंट नहीं हो पाएगा और यहीं से हम डायरेक्ट बाहर हो जाएंगे जीरो वन पे, आगे कोड नहीं चलेगा।
चलना इसको कितना तक चाहिए था, 5 तक चलना चाहिए था, लेकिन वो 5 तक जाएगा ही नहीं। देखिए बस वही लिखे, the break statement use to terminate loop switch, और स्विच स्टेटमेंट भी इसका यूज़ होता है। उसका देखिए लिखा है when break is encountered control exits the loop और switch and continue, uh, with the next statement after the loop और स्विच। तो ये मैंने ज़्यादा ये लिख दिया है, आप बस इतना समझिए, the break statement use to terminate the execution of a loop, बस इतना। और ये और स्विच है, एक स्विच स्टेटमेंट भी होता है, आपको पता होना चाहिए, अगर स्विच स्टेटमेंट नहीं पता है तो उसमें भी आपका चेंज होता है, ठीक है। तो ये हो गया ब्रेक स्टेटमेंट का इतना दूर का डेफिनेशन। और कंटिन्यू का भी आपको पता ही है, the continue statement is use to skip the remaining code in the current iteration of a loop and continue with the next iteration. तो यहाँ पे देखिए सेम एग्जांपल लेते हैं, इंट आई है, 0 से शुरू हो रहा है, 5 तक जाएगा, और फिर इसके अंदर है if I is equal to is equal to 0। अब मान लीजिए यहाँ पे मैं क्या बोलते हैं, ब्रेक की जगह मैंने कंटिन्यू यूज़ कर दिया, तो इससे क्या होगा ना, देखिए पहले 0 प्रिंट होगा, यहाँ पे मैंने प्रिंट कर रहा हूँ मैं नेक्स्ट में इफ के बाद, तो यहाँ पे 0 प्रिंट हो गया, फिर आई बढ़ा 1 प्रिंट हो गया, फिर देखिए जैसे ही I is equal to is equal to 2 हुआ तो क्या बोल रहा है, कंटिन्यू हो जाओ, यानी कि कंटिन्यू होना मतलब ना कि ये 2 का वैल्यू को नहीं लेंगे, कंटिन्यू मतलब आगे हो जाओ, आइट्रेशन में आगे बढ़ जाओ। तो ये 2 हो गया तो ये वाला आगे बढ़ जाएगा, फिर आई 3 हो जाएगा, 2 प्रिंट नहीं होगा यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे कंटिन्यू हो चुके हैं, तो कंटिन्यू हो गए तो इसलिए आई 2 हम लोग का प्रिंट नहीं होगा, आई आगे बढ़ गया, फिर देखिए आई प्लस प्लस हो जाएगा, तो फिर आगे 3 प्रिंट हो जाएगा, 4 प्रिंट हो जाएगा, और आई 5 तक ही जा रहा है लेस देन, तो ये 0 1 2 3 4 प्रिंट हो जाएगा, 2 प्रिंट नहीं होगा क्योंकि 2 के साथ मैंने कंटिन्यू कर दिया था। और ब्रेक में क्या हुआ था, ब्रेक में सिर्फ 0 और 1 प्रिंट हुआ था, 2 पे तो ब्रेक कर गए थे, तो 2 पे 2 प्रिंट नहीं हो पाया था और बाहर हम लोग निकल गए थे लूप से। तो यही डिफरेंस है। कंटिन्यू में क्या हुआ, 0 1 3 4 प्रिंट हुआ और ब्रेक में 0 1 प्रिंट हुआ। तो यही था कंटिन्यू और ब्रेक का डेफिनेशन, सिंपल सा डेफिनेशन था। इसमें आप इतना भी लिखोगे ना, the break is use to terminate the execution of a loop, बस। उसके बाद यहाँ पे भी लिख सकते हो आगे, when break is encounter control, uh, control exit the loop and बस कंट्रोल एग्जिट द लूप, इतना। और कंटिन्यू में भी सिर्फ इतना, ठीक है। तो यही था डेफिनेशन इसका, और आशा करते हैं वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। मैंने इसमें आपको बस पूरा अच्छे से डेफिनेशन आपको बता दिया है चीज़ों का। और इसी के साथ हम लोगों का mcs11 का December 2023 का पूरा क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है, एग्जाम से पहले देख रहे हो या कभी भी देख रहे हो तो आपको बाकी प्रीवियस ईयर को भी इसका ज़रूर देखना है, ठीक है, क्योंकि वो सब भी उतना ही ज़रूरत है। अगर आप एक पेपर को देख के जाओगे तो उससे आपका कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है लिटरली, इससे अच्छा आप नहीं पढ़ते वो भी चलता। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कम से कम आ, आपके पास अगर वक्त है तो प्रीवियस 3 साल को तो कीजिए ही कीजिए, उतना तो मिनिमम है। अगर आपके पास वक्त नहीं है तो मैं जितना करवाया हूँ, मैं भी 2 साल का तो करवा ही चुका हूँ, तो कम से कम उन चारों को तो देखिए, ठीक है। मतलब 2 साल मतलब 4 पेपर हो गया, उसको जरूर देखिएगा। उन सभी का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ। ये December 23 के बाद आप June 23 का देखिए, December 22 का देखिए, June 22 का वाला भी देखिए, सबका देखिए। और हाँ, अगर ये वाला पीडीएफ चाहिए होगा तो आपको पता ही है क्या करना है, मैं बता दिया हूँ। इंस्टा पे मैसेज कीजिए, इंस्टा का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। फ्री पीडीएफ नहीं है, पेड पीडीएफ है। आप सिंपली बस इस वीडियो का लिंक इंस्टा पे पेस्ट कर दीजिएगा, मैं समझ जाऊंगा, मैं आपको बता दूंगा कैसे पे करना है और ये पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। अगर आप इस चैनल पे न्यू हो तो मैं प्रॉपर पढ़ाई करवाता ही हूँ, एक बार ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। एक बार चैनल पे दो चार मिनट रुकिए, एक बार Playlist वाले सेक्शन में जाइए, वहाँ आपको आपके काम का कंटेंट बहुत सारा दिख जाएगा, ठीक है। तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।